हेलो फ्रेंड्स, welcome back. आज हम अपने इस वीडियो में दूसरा टॉपिक कवर करने वाले हैं। नहीं, मेरी एक जो पहले वीडियो बनाई थी वो एक कॉन्सेप्ट पर थी। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो इस वीडियो में जो हम कवर करने वाले हैं वो हैं filing status. There are file five filing status. यहाँ पे क्या है, पाँच Filing Status हैं। और दूसरा, किन लोगों को फाइल करना होता है, the requirement of filing returns. Okay, तो अगर आपने मेरी पहली वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरी पहली वीडियो आई बटन पे लिंक दी हुआ है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं अपना दूसरा टॉपिक। ये हमारी सीरीज़ कंटिन्यू है, तो आप हमारी वीडियो में लगातार बनी रहिएगा। तो आपको आफ्टर दैट जो क्लियर होगा वो है Filing Status कौन-कौन से होते हैं यूएस टैक्स रिटर्न फाइलिंग करने के लिए और किन को किस इनकम पर रिटर्न फाइल करना होता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसे कि हमारे यहाँ पे, अ, इंडिया में भी Filing Status होता है, उसी तरह यूके, यूएस में भी Filing Status है। यहाँ पे फाइव Filing Status होते हैं, पांच प्रकार के, जिसमें पहला आता है सिंगल, दूसरा है married filing jointly, married filing separately, household and qualifying widower. Okay, तो मैं आपको एक एक एक्सप्लेन करता हूँ, जो कि आपको बहुत ही आसान भाषा में मैं एक्सप्लेन करूँगा। मेरा मोटिव ये है कि आप लोगों को मैं यूएस टैक्सेशन के कॉन्सेप्ट्स बहुत ही आसान भाषा में एक्सप्लेन करूँ, ताकि आपको उनके कॉन्सेप्ट्स की अंडरस्टैंडिंग हो और आप अपना करियर यूएस टैक्सेशन में बना सकें, ताकि आपको जिस तरीके से यूएस मार्केट ग्रो कर रहा है, हमारे पास सो यूएस मार्केट से रिलेटेड जॉब है इंडिया में, वो बहुत ज़्यादा आ रही हैं। और आगे यूएस टैक्सेशन में अच्छा करियर बनाने के लिए आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने ज़रूरी हैं। किसी भी बिग फोर में आपको जॉब पाने के लिए या फिर आगे आपको ईए करने, सीपीए करने के लिए आपको ये बहुत ज़रूरी होगा कि आपको कॉन्सेप्ट्स क्लियर हों। तो दोस्तों, आप मेरी वीडियो को कंटिन्यू वॉच करिएगा, इससे आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी और आपका नॉलेज बेस बढ़ेगा यूएस टैक्सेशन में। आप मेरी वीडियो में उन लोगों को भी शेयर करिएगा जो कि कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं या जो कॉमर्स बैकग्राउंड में नहीं है लेकिन टैक्स में इंटरेस्टेड हैं, यूएस इंडस्ट्री में, ऑफशोर इंडस्ट्री में अपना करियर बनाना चाहते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो है सिंगल स्टेटस। सिंगल स्टेटस कब माना जाता है? यहाँ पे वो व्यक्ति जिसकी शादी नहीं हुई हो या जो डाइवोर्स्ड है, लीगली सेपरेट है, उनको एज अ सिंगल यहाँ पे ट्रीट किया जाता है। ओके, दूसरा यहाँ पे जो स्टेटस होता है वो होता है M F J, married filing jointly. Married filing jointly का मतलब होता है कि यूएस में गवर्नमेंट ने एक स्टेटस बनाया है एम एफ जे, जिसमें कि हस्बैंड वाइफ दोनों एक ही रिटर्न फाइल कर सकते हैं, उन्हें अलग-अलग रिटर्न फाइलिंग करने की ज़रूरत नहीं है। इंडिया में ऐसा नहीं है। इंडिया में क्या होता है, हस्बैंड भी फाइल करता है, वाइफ भी फाइल करती है। बट यूएस में क्या होता है, यूएस में हस्बैंड वाइफ एक ही रिटर्न फाइल कर सकते हैं। दूसरा, return sign by both spouse. यहाँ पे क्या होता है, अ, जो रिटर्न सिग्नेचर होता है वो दोनों स्पाउस कर सकते हैं।
यहाँ पे एक्सेप्शंस क्या है कि कौन नहीं कर सकता है। Any spouse is non resident alien, वो पर्सन जो कि नॉन रेसिडेंट एलियन है वो यहाँ पे फाइल नहीं कर सकता है एम एफ जे स्टेटस। यहाँ पे स्पाउस का मतलब वाइफ नहीं होता है, तो प्लीज़ कंसिडर इट। मैं आपको स्पाउस का कॉन्सेप्ट समझाऊं कि वो पर्सन जो वहाँ पे फर्स्ट, जैसे कि मान लो एक्स एंड वाई है, एक्स मेल है, वाई फीमेल है, एक्स फाइल कर रहा है तो उसमें स्पाउस हो जाएगा वाई, वाई, ओके, वाई जो कि फीमेल है। और अगर वाई फाइल कर रही है, मान लेते हैं एक फीमेल अपना रिटर्न फाइल कर रही है, तो उस कंडीशन में स्पाउस उसके हस्बैंड यानी कि एक्स को माना जाएगा। तो प्लीज़ ये कॉन्सेप्ट यहाँ से हटा दीजिएगा, चाहे अगर आपका स्पाउस का मतलब फीमेल्स है तो नो। यहाँ पे स्पाउस का मतलब होता है अनदर पार्टनर, जो कि जो पर्सन फाइल कर रहा है और उसके साथ वाला पर्सन, चाहे वो हस्बैंड हो या वाइफ हो, उसको एज अ स्पाउस ही बोला जाता है। Okay, hope you clear it. Now अगर यहाँ पे दूसरा जो होता है डिफरेंट अकाउंटिंग ईयर्स, ओके, अगर डिफरेंट अकाउंटिंग ईयर्स है तो भी उसको एम एफ जे में कंसिडर नहीं किया जाएगा। तीसरा यहाँ पे स्टेटस होता है मैरिड फाइलिंग सेपरेटली। दोस्तों यहाँ पे क्या है कि मैरिड फाइलिंग जिस तरीके से ज्वाइंटली था, बट अब इसमें एक और स्टेटस होता है मैरिड फाइलिंग सेपरेटली। यहाँ पे क्या है कि पर्सन मैरिड तो है, लाइक फर्स्ट हो गया जो कि मैरिड नहीं है तो वो सिंगल स्टेटस हो गया, लेकिन कोई पर्सन यहाँ पे मैरिड हैं लेकिन वो अलग-अलग रिटर्न फाइल करना चाहते हैं। जैसे कि इंडिया में जो कॉन्सेप्ट है कि दो पर्सन अपने अलग-अलग रिटर्न फाइल करेंगे, तो उसी तरीके से यहाँ पे मैरिड फाइलिंग सेपरेटली होता है कि मैरिड स्टेटस है लेकिन फाइलिंग जो रिटर्न रहेगी वो अलग-अलग करेंगे, जो कि अगर वो married in twelve thirty first but interested to file separately, वो ईयर एंड के टाइम पे मैरिड तो हैं बट सेपरेटली फाइल करना चाहते हैं, तो वो वहाँ पे M F S status select करेंगे और अपना रिटर्न फाइल करेंगे। चौथा स्टेटस होता है H O H, head of household. Head of household की कंडीशन क्या होती है, नो मैरिड और कंसीडर एज अनमैरिड, जिनकी शादी नहीं हुई हो या फिर उसको अनमैरिड कंसीडर किया जाए। एंड दूसरी कंडीशन क्या होती है एच ओ एच के लिए, pay more than half of the cost of maintenance at maintenance a home for himself and qualifying person. वो पर्सन जो व्यक्ति अपने घर के 50% या उससे ज़्यादा के खर्चे उठाता है या उसका जो डिपेंडेंट पर्सन है उसके वो 50% से ज़्यादा एक्सपेंसेस बियर करता है, तो उसको एच ओ एच का दर्जा मिलेगा और वो उस हेड में अपना रिटर्न फाइल कर सकता है।
पांचवा होता है क्वालिफाइंग विडो। क्वालिफाइंग विडोवर क्या होता है? वो पर्सन जो विधवा है, जैसे हमारे यहाँ पे विधवा होते हैं ना, तो यहाँ पे क्वालिफाइंग विडो बोला जाता है। इसकी एलिजिबिलिटी क्या होती है? Eligibility for qualifying widower status with dependent child for two year following the year of death. उसके हस्बैंड की डेथ के दो साल तक ही वो क्वालिफाइंग विडो का स्टेटस में रिटर्न फाइल कर सकते हैं। आफ्टर टू ईयर उसे एज अ सिंगल कंसिडर किया जाएगा। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा कि क्वालिफाइड विडो तब फाइल कर सकते हैं जब दो साल के भीतर ही उसका रिटर्न फाइल हो उसके हस्बैंड की डेथ से। तो ये थे हमारे filing status. Five filing status मैं रिवाइज करा देता हूँ। Single, married filing jointly, married filing separately, H O H and qualifying widower. ये पांच स्टेटस यूएस में होते हैं। दोस्तों अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है who must file the return. किन लोगों को रिटर्न फाइल करना ज़रूरी है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो नॉलेजफुल लगता है और आपको अगर ये पसंद आता है तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि मैं ऐसे ही और वीडियोस बनाऊं। और ये मेरी सीरीज़ जो बना रहा हूं मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूं, ताकि आप लोगों को यूएस टैक्सेशन में अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो। यहाँ पे मैंने जो प्रॉब्लम फेस की थी वो ये था कि मुझे कंटेंट नहीं मिल रहा था यूट्यूब पर, और जो यहाँ के कोर्सेज़ हैं वो बहुत महंगे कोर्सेज़ हैं। जैसे कि अगर हम ग्लैम का भी कोर्स लेते हैं ईए करने के लिए तो उसकी बुक्स ही हमारी छः सौ सात सौ डॉलर्स की बुक आती है। और यहाँ पे कुछ ऑर्गेनाइजेशन हैं जो ई ए की तैयारी कराते हैं, सी पी ए की तैयारी कराते हैं, बट वहाँ की फ़ीस ज़्यादा है। तो ये उन लोगों के लिए वीडियोस हैं जो फ़ीस पे नहीं कर सकते हैं बट इंटरेस्टेड हैं अपना करियर बनाने में, कॉमर्स बैकग्राउंड के पर्सन हैं जिनको अपने फील्ड में अच्छा नॉलेज चाहिए, टैक्स में एक्सपर्टाइज चाहिए, तो वो मेरी वीडियोस को फॉलो कर सकते हैं। मैं ये सीरीज़ उन्हीं लोगों के लिए लेके आया हूँ जिनको इंग्लिश आती तो है, वो काम तो कर लेते हैं, लेकिन उनको कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आते, जो कि बहुत बड़ा इशू है हमारे इंडिया के लोगों के साथ में। क्योंकि इंडियंस को क्या है ना कि काम चला लेते, क्योंकि हमारा यूएस की लैंग्वेज में समझना माइंड सेटअप नहीं है। हमें हिंदी में कोई चीज़ समझाते हैं तो ज़्यादा अच्छे से समझ आती है, और मेरा बेसिक मानना है अगर कोई चीज़ हिंदी में है तो वो हमें ज़्यादा जल्दी समझ में आएगी। तो बस आप मेरी वीडियो को देखिएगा। मैं यहाँ पे आपको सारे के सारे यूएस टैक्सेशन को हिंदी में लेके आया हूँ, ताकि आप लोगों को सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हों, आप लोगों को अच्छी जगह प्लेसमेंट मिले, आप बिग फोर्स में काम करें। मैं ऑलरेडी वर्क कर रहा हूँ, मैं एज आ टैक्स एडवाइज़र हूँ, मेरी एक्सपर्टाइज टैक्सेशन में है और मैं लास्ट फोर ईयर से इंडियन एंड यूएस टैक्सेशन में प्रैक्टिस करता हूँ। तो आप लोगों के लिए मैं ये इजी कंटेंट लेके आया हूँ आप लोगों की भाषा में, जो आप लोगों को ज़्यादा अच्छे से समझ आए। तो चलिए दोस्तों कंटिन्यू करते हैं। Who must file the return.
टैक्स जो रिटर्न फाइलिंग है किसको करना मैंडेटरी है, तो यहाँ पे देखिए दो कंडीशन है, यूएस सिटीजन लिव्ड इन और had income from US possession. कोई भी पर्सन जो यूएस में रहता हो या यूएस से उसकी इनकम हो, उस पर्सन को रिटर्न फाइल करना होगा। जैसे कि अगर मैं इंडिया में हूँ लेकिन मेरी यूएस से अर्निंग है तो मुझे यूएस में रिटर्न फाइल करना होगा। या दूसरी कंडीशन ये है कि अगर कोई पर्सन यूएस में रहता है तो भी उसे रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। देन एक और कंडीशन है to get refund and avail credits. क्या होता है, जैसे कि हमारे यहाँ पे टीडीएस कटता है, वहाँ पे भी हम गवर्नमेंट टैक्स डिडक्ट करती है, उसको हम टीडीएस बोल दें। टैक्स वहाँ पे हमें जब रिफंड लेना होता है, हमारे क्रेडिट्स होती हैं, उनको अवेल करने के लिए, उनको वापस लेने के लिए हमें रिटर्न फाइल करना होगा। तो ये दो कंडीशन होती हैं यूएस में रिटर्न फाइल करने के लिए। I hope you clear it. अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं आपके डाउट्स क्लियर करूँगा। ओके, तो दोस्तों अब यहाँ पे एक मैंने टेबल दी हुई है, आप स्क्रीन पर देखिएगा। यहाँ पे पांच हेड दिए हुए हैं और यहाँ पे एज क्राइटेरिया, जैसे कि हमारे यहाँ इंडियन में भी होता है, senior citizen, senior, super senior citizen. Okay, तो यहाँ पे जो एज है, यहाँ पे सिर्फ दो ही कैटेगरी होती हैं, under 65 and 65 and older. Okay, तो यहाँ पे यूएस का टैक्सेशन बहुत ही क्लियर है, आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी समझने में। यहाँ पे जैसे थ्री कैटेगरीज में होता है, वहाँ पे आपको सिर्फ टू कैटेगरी है, अंडर 65 और 65 टू और 65 और ओल्डर। ओके, तो अगर कोई पर्सन सिंगल स्टेटस में रिटर्न फाइल करता है तो उसको कब रिटर्न फाइल करना ज़रूरी होगा, मैंडेटरी कब होता है कि उसको अपना रिटर्न फाइल करना पड़े। सिंगल होता है, अंडर 65 है तो उसकी 12,550 डॉलर से ज़्यादा इनकम होती है तो ही उसे रिटर्न फाइल करना होता है। मिनिमम इनकम उसकी 12,550 डॉलर होनी चाहिए तो वो रिटर्न फाइल करने के लिए एलिजिबल रहेगा। और अगर उसकी उम्र से पैंसठ साल से ज़्यादा है तो उसको 14,250 डॉलर इनकम होगी, तभी उसको रिटर्न फाइल करने की Requirement रहेगी। ये सारे के सारे अमाउंट्स जो है ना 2021 के अपडेटेड अमाउंट है। इसके पहले यहाँ पे 12,400 होता था, अब यहाँ पे बढ़ा दिया गया है 12,550 डॉलर मिनिमम इनकम रिक्वायर होने पर आपको रिटर्न फाइल करना होगा। दूसरा होता है एम एफ जे, जो married filing jointly return file करते हैं, उन लोगों को कब रिटर्न फाइल करने की Requirement रहेगी। तो यहाँ पे तीन कंडीशन है।
अंडर 65 अगर दोनों पर्सन पैंसठ साल से नीचे के हैं, जिनकी एज 65 है, तो उनको पच्चीस हज़ार एक सौ डॉलर इनकम होने पर रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। ओके, और अगर वो उसमें से एक भी स्पाउस, मान लो एक भी पर्सन जो है स्पाउस है, अगर वो पैंसठ साल या उससे ज़्यादा के हैं तो उनको छब्बीस हज़ार चार सौ पचास डॉलर की इनकम होने पर ही रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। और अगर मान लेते हैं दोनों पर्सन पैंसठ साल से ज़्यादा के हैं तो उन लोगों को सत्ताईस हज़ार आठ सौ डॉलर की इनकम होने के बाद ही रिटर्न फाइल करने की Requirement होगी। ये मैंडेटरी हो जाता है सत्ताईस हज़ार आठ सौ डॉलर के बाद में। इससे कम भी इनकम है और वो अपना क्रेडिट और रिफंड क्लेम करना चाहते हैं तो वो फाइल कर सकते हैं, मैंडेटरी नहीं है। लेकिन सत्ताईस हज़ार आठ सौ डॉलर की से ज़्यादा अगर इनकम होती है तो उनको मैंडेटरी हो जाता है रिटर्न फाइल करना। M F S merit filing separately किसी भी एज में हो, अगर पाँच डॉलर भी इनकम है तो उनको रिटर्न फाइल करना होगा। यूएस गवर्नमेंट प्रमोट करती है merit filing jointly return file करने के लिए, इसीलिए यहाँ पे पाँच डॉलर की इनकम होने पर भी आपको रिटर्न फाइल करना होगा। तो ये यहाँ के यूएस का पॉलिसी है जिसमें मोस्टली लोग एमएफएस में फाइल नहीं करते हैं, बहुत ही रेयर होते हैं। एमएफजे में फाइल करते हैं या सिंगल फाइल करते हैं। तो एमएफएस के केसेस आपको बहुत ही कम मिलेंगे जब आप प्रैक्टिस करेंगे। ओके, आपकी जो फोर्थ कंडीशन है एचओएच में, एचओएच में under the age of 65 जब आप रिटर्न फाइल करेंगे, आपकी अगर पैंसठ साल से कम है तो अठारह हज़ार आठ सौ डॉलर की इनकम और उससे ज़्यादा होने पर ही आपको टैक्स रिटर्न फाइल करने की लाइबिलिटी आती है, अदरवाइज़ आपको रिटर्न फाइल नहीं करना होता है। और अगर आपकी उम्र पैंसठ साल से ज़्यादा है तो आपको बीस हज़ार पाँच सौ पचास, सॉरी, बीस हज़ार पाँच सौ डॉलर की इनकम से ज़्यादा होने पर ही आपको रिटर्न फाइल करना होगा। फिफ्थ जो है क्वालिफाइड विडोअर का होता है, पैंसठ साल से कम की अगर उम्र है तो उनकी इनकम मिनिमम पच्चीस हज़ार एक सौ डॉलर होगी, तभी उनको रिटर्न फाइल करने की ज़रूरत है, अदरवाइज़ उनको ज़रूरत नहीं है रिटर्न फाइल करने की। मिनिमम इनकम आपकी पच्चीस हज़ार एक सौ डॉलर होनी चाहिए। अगर पैंसठ साल से ज़्यादा की है तो छब्बीस हज़ार चार सौ पचास डॉलर इनकम होने पर ही आपको रिटर्न फाइल करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा दूसरा टॉपिक कवर होता है, जिसमें कि मैंने यहाँ पे आपके Filing Status, फाइव टाइप के Filing Status होते हैं। Second, who must file the returns, ये आपने कॉन्सेप्ट समझा। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में जो हम कवर करने वाले हैं वो है concept of income, type of taxable income, type of non taxable income. कौन सी टैक्सेबल इनकम इंक्लूड की जाती है, कौन सी इनकम होती हैं जो नॉन टैक्सेबल इनकम होती हैं। तो दोस्तों बने रहिएगा मेरी इस सीरीज़ में, आपके लिए मैं इसी तरीके से आसान भाषा में यूएस टैक्सेशन को एक्सप्लेन करूंगा और आपका नॉलेज बढ़ेगा और आपके लिए ये हेल्प करेगा आगे अपना यूएस टैक्सेशन में करियर बनाने के लिए। Thanks for watching.